Hello everyone and welcome to Adda247। मैं हूं आपका दोस्त आशीष गर्ग और ये आपके सामने लेके आया हूं एक बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो जो कि आपको DU LLB 2023 के लिए होगी, बहुत बहुत काम में आएगी, बहुत ज़्यादा आपके लिए फ़ायदेमंद रहेगी, इसलिए वीडियो के एंड तक ज़रूर बने रहिएगा। du llb के ऊपर जितनी इस वक्त अपडेट्स आ रही है, जितनी चीज़ें चल रही हैं, हर कोई बात इस वक्त कर रहा है कि du llb का जो पेपर है, क्या दिल्ली यूनिवर्सिटी जिस तरीके से पहले उसको अलग करवाता था वैसे ही होगा या ये अब cuet के अंदर आ जाएगा। ये एक बहुत मिलियन डॉलर क्वेश्चन है जो हर कोई जानना चाहता है। क्यों? क्योंकि जैसे ही ये चीज़ आएगी तो भी आपकी प्रिपरेशन का एक, जो कहते हैं ना, एक आगाज़ होगा। अब उस प्रिपरेशन की आगाज़ को करने के लिए, उस प्रिपरेशन को आगे बढ़ाने के लिए कैसे आपको बढ़ना है, तब तक क्लैरिटी नहीं आएगी। क्यों? क्योंकि अगर ये du llb में ही रहता है तो हम देखते हैं कि यहाँ पर लीगल आता है और लीगल के ऊपर ज़्यादा एम्फेसिस दिया जाता है। वहीं अगर हम cuet की बात करते हैं और इसको BHU के हिसाब से देखते हैं तो वहाँ पर हम देखते हैं कि मैथ और इंग्लिश पे चाहिए ज़्यादा फोकस देते हैं। तो भाई बच्चा करे क्या, बच्चा क्या करे, क्यों उसको हमने एक ऐसे आ, असमंजस में डाल दिया है। जैसे ही दिल्ली यूनिवर्सिटी की मीटिंग हुई थी दिसंबर में कि अब हम दिल्ली यूनिवर्सिटी का जो ये पेपर है du llb, वो अब हम सोच रहे हैं करने की थ्रू cuet। अब जैसी ये न्यूज़ आई तो बच्चों के बीच में एज यूजुअल क्या हो जाता है, there is a panic situation. क्या चीज़ हो जाती है वहां पे, there is a panic situation. और जैसे ही ये पैनिक सिचुएशन यहाँ पर आती है और बच्चे को समझ नहीं आता कि अब हम क्या करें। बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जो शायद du llb के लिए उन्होंने ड्रॉप लिया होगा, कुछ लोग अभी देंगे। तो अब अगर देखते हैं सिनेरियोज, अगर ये du llb 2023 का जो ये पेपर होने वाला है, इसमें एक्चुअली में आपकी प्रिपरेशन स्ट्रैटेजी क्या रहनी चाहिए उसके बारे में यहाँ पर हम कुछ बातें करने की कोशिश करते हैं। अब ये अगर ओल्ड पैटर्न तरीके से रहता है तो du llb अगर जैसे पहले होता था वैसे ही अगर ये आगे भी होगा तो क्या होगा, और अगर ये cuet में आ जाता है तो इसके लिए क्या-क्या आपको चीज़ें करनी है वो हम देख लेते हैं। पहली चीज़, अगर हम लीगल की बात करते हैं तो आप यहाँ पर लीगल में टॉपिक्स देखिए, जैसे टॉर्ट्स हो गया, आपके पास कॉन्ट्रैक्ट्स है, आपके पास हिंदू लॉ है, हिंदू फैमिली लॉ है, उसके बाद आपके इसके अंदर देखते हैं कॉन्स्टिट्यूशन है, ये जो मेजर मेजर पॉइंटर्स हैं, ये सारी चीज़ें आप ऑलरेडी अगर करते आए हैं और आपने पहले कर रखी है तो इसके ऊपर आप ध्यान थोड़ा ज़्यादा दीजिए, ठीक है। इसी तरीके से अगर हम यहाँ आते हैं cuet में, तो यहाँ पे लीगल का क्या चीज़ होगा, कितना आएगा, कितना नहीं आएगा, ये सारी चीज़ों के ऊपर डिबेट और सोचना अभी बाकी है, लेकिन ये सारे टॉपिक्स तो आपके कॉमन ही रहेंगे, तो इनके ऊपर पढ़ाई कर सकते हैं आप। दूसरी चीज़ आपकी एक स्ट्रैटेजी ये रह सकती है कि अगर आप क्वांट या मैथ की जिसकी हम बात करते हैं प्लस इंग्लिश, ये आपके पास कॉमन है, ये कॉमन है। अब इसमें अगर आप अपने topics like percentages, number system, averages, ये सारी चीजें, ठीक है ना, mensuration, algebra, geometry, time speed distance, simple interest, compound interest, ये सब करके रखते हैं पहले से ही प्रिपेयर और उसके ऊपर तैयारी करते रहते हैं, तो एटलीस्ट चाहे यहाँ पेपर हो चाहे यहाँ पेपर हो, ये तो चीज़ आएगी आएगी आपके सामने। वहीं इंग्लिश में if we pay attention to synonyms, we pay attention to antonyms, we pay attention to fill in the blanks, we pay attention to idioms and phrases, one word substitution, spellings, ठीक है। आप मुझे बताइए क्या ये सारी की सारी चीजें यहाँ नहीं आएँगी? यहाँ पर भी आएँगी। तो आपका एज अ बिगिनर अगर आपने ये चीज सोच ली है कि मुझे दिल्ली यूनिवर्सिटी का du llb में एडमिशन लेना है, तो at least these are those common things that you should pay attention to and you should start preparing for this. इसके साथ साथ अगर आप करंट अफेयर्स, करंट अफेयर्स पे भी ध्यान दें अभी से ही, तो भी आपको फायदा मिलेगा। उसके साथ साथ अगर आप लॉजिकल रीजनिंग ये भी करने लग जाएं, इस पे coding, decoding, directions, blood relations, ये सारी चीज़ें करने लग जाएं, तो एटलीस्ट आपके पास एक बेस बनना तो रेडी हो जाएगा ना। बेसिक लेवल तो हम इस पे से कर ही सकते हैं, आगे देखेंगे कि उसमें क्या-क्या चीज़ें आती हैं। प्लस आपके पास cuet PG का रेफरेंस है, ठीक है, रेफरेंस है आपके पास। आपके पास दिल्ली यूनिवर्सिटी का जो एक्चुअल पेपर जो पहले होता था du llb, उसका भी रेफरेंस है। तो उसको कॉमनैलिटी देखो, find out a common ground and at least you can start preparing those, isn't it? You can start preparing those. If you start preparing that thing, so at least beginner जो है आपका, जो शुरुआत है एज अ बिगनर वो आपके लिए एक संजीवनी की तरह बन सकती है for DULLB this year. आपने देखा है ऑलरेडी कि du llb का इस साल जब पेपर हुआ था, the cut off was really high for general category, and when it was really very high for general category, then the competition in this paper will be quite, uh, strong, and then the competition will be there and it will be in much more number than the previous year. Then at least we can guard ourselves, we can at least work towards getting this thing right. जो जो चीज़ें हमें पता है कि यहाँ ये तो कॉमन रहेगा, तो इस वजह से अभी के लिए मेरा इसको आपको सजेशन रहेगा कि आप ये सब चीज़ें ध्यान से करिए, ये सब चीज़ों को अपने प्रैक्टिस में लेके आइए। Every day start doing some questions, ठीक है। हम आपको ऑलरेडी करवा रहे हैं, हम आपके लिए बहुत जल्दी बैच भी लेके आएंगे, अ, du llb के लिए। तब तक के लिए एटलीस्ट आप ये सब चीज़ें करिए। आप, अ, बुक्स, आप, अ, जो न्यूज़पेपर्स हैं उनको पढ़ना शुरू करिए। आर एस अग्रवाल उठा लीजिए जिसमें से आप, अ, मैथ के बेसिक क्वेश्चंस कर लीजिए। आप जो भी हम आपको लीगल की classes कराते हैं उसमें से जो बेसिक चीज़ें हैं वो उठा के लिखना शुरू कर दीजिए, सो दैट एटलीस्ट चाहे cuet में जाए पेपर या वो अपना पेपर खुद कर रहा है, तो जो कॉमन आपका सब्जेक्ट एरिया है उसकी प्रिपरेशन आप अभी से कर पाएँ। तो ये सारी चीज़ें आप करते रहिए और जुड़े रहिए हमारे इस चैनल के साथ और उसको ऐसे ही प्यार करते रहिए। du llb के बारे में और जैसी ही अपडेट आएगी लेके आऊँगा सबसे पहले मैं आपके सामने। नाम है Ashish गर्ग, ख्याल रखिएगा, हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए। सेशन अच्छा लगा हो तो लाइक कर दीजिए और बस कमेंट करके ज़रूर बताइए। और कोई इन्फॉर्मेशन चाहिए du llb के बारे में तो नीचे बताइए, ज़रूर जवाब दूंगा उसका मैं यहाँ पर। Take care, bye bye.